Hello traders, welcome back to the another intraday stock video. आज इस वीडियो में बात करेंगे कल के लिए कुछ बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक जिस पे आप कल के सेशन में इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। और ट्रेडर्स आज जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका भी परफॉर्मेंस जानेंगे, तो वीडियो पे आप पूरा बने रहे। और अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहाँ भी जुड़े, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आपको वहाँ निफ्टी और बैंक निफ्टी का इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल देखने के लिए मिलता है और आपको वहाँ लाइव मार्केट भी अपडेट देखने के लिए मिलता है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप अभी जाके हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। तो ट्रेडर्स पहले हम बात कर लेते हैं आज जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा। तो आज का हमारा फर्स्ट स्टॉक था वोल्टास की तरफ से, जिसमें हमें ब्रेकआउट देखने को मिला, जिसमें हमारा बाइंग पोजीशन लेवल ट्रिगर देखने को मिला, जिसमें हमारा ये बाइंग पोजीशन लेवल था और ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने हाई बनाया लगभग ये एट डबल थ्री के पास। तो इसमें जो है हमारा फर्स्ट टारगेट बहुत आसानी के से अचीव हो गया, ये सेकेंड टारगेट का करीब रहा। तो ये भी स्टॉक हमारा अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा। अगर ट्रेडर आप इसमें ट्रेड किए होंगे तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो ट्रेडर्स आज के लिए हमारा सेकेंड स्टॉक था बीपीसीएल की तरफ से। ये स्टॉक जो है हमारा लेवल से ऊपर ओपन देखने को मिला था, बट ये स्टॉक जो है यहाँ पे टेन लाइन को ब्रेक डाउन करने के बाद हमारा शॉर्ट सेल पोजीशन ट्रिगर देखने को मिला, जिसमें हमारा शॉर्ट सेल पोजीशन लेवल ये था, जबकि स्टॉक ने ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने लो भी बनाया लगभग ये 354 के पास। तो इसमें भी जो है हमारा दोनों टारगेट जो है बहुत आसानी के से अचीव देखने को मिला। तो ये स्टॉक हमारा अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा। अगर ट्रेडर आप इसमें ट्रेड किए होंगे तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज के लिए हमारा थर्ड स्टॉक था एचडीएफसी बैंक की तरफ से, जो कि ये स्टॉक जो है हमारा लेवल से बहुत ही नीचे ओपन हुआ था। तो फिर ये स्टॉक हमारा यहाँ पे एंट्री नहीं बना था, ये स्टॉक फिर से ऊपर गया, फिर भी हमारा बाइंग लेवल क्रॉस नहीं किया और फिर से यहाँ एक फॉल देखने को मिला। तो यहाँ पे हमारा एंट्री पोजीशन ट्रिगर हुआ था, जो कि हमारा एंट्री पोजीशन ये था और ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने लो बनाया लगभग 1594 के पास। तो इसमें जो है हमारा दोनों टारगेट जो है बहुत आसानी के से अचीव हो गया और ये भी स्टॉक हमारा अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा। अगर ट्रेडर आप इसमें ट्रेड किए होंगे तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो ट्रेडर्स आज के लिए हमारा फोर्थ स्टॉक था आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से, जिसमें हमें शॉर्ट सेल पोजीशन ट्रिगर देखने को मिला, जिसमें हमारा शॉर्ट सेल पोजीशन लेवल ये था और ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने लो बनाया लगभग ये 946 के पास। तो इसमें भी जो है हमारा दोनों टारगेट जो है बहुत आसानी के से अचीव हो गया और ये भी स्टॉक हमारा अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा। अगर ट्रेडर आप इसमें भी ट्रेड किए होंगे तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। और ट्रेडर्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा ले, आपको यहाँ प्रॉफिटेबल इंटरडे स्टॉक वीडियो देखने के लिए मिलता है।
तो ट्रेडर्स, अब हम बात कर लेते हैं कल के लिए कुछ बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक जिस पे आप कल के सेशन में यानी फ्राइडे को इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो कल के लिए हमारा फर्स्ट इंट्राडे स्टॉक जो हो जाएगा सिप्ला की तरफ से हो जाएगा। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें एक हॉरिजॉन्टल टाइप का एक रेजिस्टेंस लेवल है जो कि कैंडल यहाँ पे बार बार जो है मल्टीपल टाइम यहाँ रिटेस्ट कर चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ फॉल होने के बाद ये हॉरिजॉन्टल लेवल को बार बार ये रिटेस्ट कर रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी रिटेस्ट किया है, फिर यहाँ पे भी रिटेस्ट किया है। अगर ट्रेडर कल ये रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट कर देता है तब आपको यहाँ एक अच्छा मूव देखने के लिए मिल सकता है। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट करेगा तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजिशन बनाना है जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1246 से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 1250, सेकेंड टारगेट रखेंगे 1254 और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 1242 का। अगर ट्रेडर ये लेवल के ऊपर ये ब्रेकआउट करके ऊपर निकलता है तब आपको कल इसमें बाइंग पोजीशन बनाना है। तो कल के लिए जो ये हमारा फर्स्ट इंटरडे स्टॉक हो जाएगा तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो अब हम बात कर लेते हैं कल के लिए हमारा सेकेंड इंटरडे स्टॉक। कल के लिए हमारा सेकेंड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा इंडसइंड बैंक के तरफ से। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें ट्रेडर्स तो ये इसमें एक ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन देख रहा है जो कि एक मल्टीपल टाइम या सपोर्ट की तरह भी फॉलो कर चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट टाइम रिटेस्ट क्या है, फिर ये सेकेंड टाइम रिटेस्ट क्या है, फिर ये थर्ड टाइम रिटेस्ट क्या है। और ट्रेडर इसमें दो केस बन सकता है। आप देख सकते हैं जब भी ये सपोर्ट से लेता है तो एक अच्छा मूव देखने के लिए मिलता है। आपको यहाँ पे भी देखने के लिए मिला, फिर आपको यहाँ पे भी एक सपोर्ट लेने के बाद फिर एक मूव देखने के लिए मिला। और ट्रेडर इसमें देखो तो यहाँ पे भी एक सपोर्ट लिया है और यहाँ पे एक अच्छा कैंडल बनाया है। अगर ट्रेडर कल चांस है अगर ये लेवल के अगर ब्रेकआउट करके निकलता है तब आपको यहाँ अपर के अपसाइड के लिए जाना है। तो अगर ये ऊपर के लिए जाएगा ब्रेकआउट तब इसमें हम बाइंग पोजीशन बना सकते हैं जिसमें हमारा बाइंग पोजीशन में लेवल हो जाएगा 1380 से ऊपर जाएगा तब आपको इसमें बाइंग पोजीशन बनाना है। इसमें हमें फर्स्ट टारगेट रखना है 1384 का, सेकेंड टारगेट रखना है 1388 का और इसमें स्टॉप लॉस रखना है 1376 का। अगर ट्रेडर ये लेवल को ब्रेकआउट करके ऊपर निकलेगा तब आपको बाइंग पोजीशन बनाना है। और ट्रेडर्स अगर ये ब्रेकआउट नहीं करता है तब आपको अगर ये ट्रेंड लाइन को नीचे कैंडल ब्रेकडाउन कर देगा तब आपको इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा शॉर्ट सेल पोजीशन में one seven one three seven six से नीचे आपको प्रॉपर ब्रेकडाउन होने देना है, फिर आपको यहाँ पे शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। तो इसमें हमें फर्स्ट टारगेट रखना है 1372 का, सेकेंड टारगेट रखना है 1368 का और इस पर स्टॉप लॉस रखना है 1380 का। अगर ट्रेडर ये लेवल के ये नीचे जाएगा तब आपको इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। तो कल के लिए हमारा ये सेकेंड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे ज़रूर टैग करें।
तो कल के लिए हमारा थर्ड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा सन फार्मा की तरफ से। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो पहले आपको यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन देखने के लिए मिल रहा है जो कि यहाँ पे मल्टीपल टाइम या रेजिस्टेंस की तरफ फॉलो कर चुका है। फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया है, फिर सेकेंड टाइम रिटेस्ट किया है, फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं ये थर्ड टाइम रिटेस्ट किया है। और ट्रेडर यहाँ पे देखे तो यहाँ पे एक ये बॉक्स पैटर्न में ये ट्रेड कर रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ये बार बार इसी फेज में ये बार बार कंसोलिडेशन कर रहा है। अगर ट्रेडर ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करता है और ये बॉक्स के ब्रेकआउट करता है तब आपको ऊपर के साइड जाएगा, तब ऊपर एक अच्छा बाइंग पोजीशन देखने के लिए मिलेगा। अगर ऊपर के साइड ब्रेकआउट करेगा तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा डबल वन फोर एट से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे डबल वन फाइव टू का, सेकेंड टारगेट रखेंगे डबल वन फाइव सिक्स का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे डबल वन डबल फोर का। अगर ट्रेडर ये लेवल के ऊपर ये ब्रेकआउट करके ऊपर निकलता है तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट नहीं करता और यही बॉक्स पैटर्न का अगर नीचे की साइड नीचे ब्रेकडाउन करेगा तब आपको उस केस में शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा डबल वन थ्री एट से नीचे। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे डबल वन थ्री फोर का, सेकेंड टारगेट रखेंगे डबल वन थ्री जीरो का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे डबल वन फोर टू का। अगर ट्रेडर ये लेवल के ये नीचे जाएगा तब आपको इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। तो कल के लिए हमारा ये थर्ड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे ज़रूर टैग करें। तो बात कर लेते हैं कल के लिए हमारा फोर्थ स्टॉक। कल के लिए हमारा फोर्थ स्टॉक हो जाएगा एसबीआई की तरफ से। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें भी एक हॉरिजॉन्टल टाइप का ये रेजिस्टेंस देखने के लिए मिल रहा है और इसमें कहीं ना कहीं एक round bottom kind of pattern भी देखने के लिए मिलता है। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट करके ऊपर निकलता है तब आपको इसमें बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 574 से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 577 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 580 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 571 का। अगर ये ब्रेकआउट करके ऊपर निकलता है तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट नहीं करता और फिर से ये रेजिस्टेंस को रिटेस्ट करके अगर नीचे की साइड आएगा तब आपको उस केस में शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 570 से नीचे। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 567 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 564 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 573 का। अगर ट्रेडर ये लेवल के नीचे जाएगा तब आपको इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। तो कल के लिए हमारा ये फोर्थ इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे ज़रूर टैग करें। और ट्रेडर्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें और अभी तक टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहाँ भी जुड़े, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।